Hello student, I am Leelam Chandrakar from zoology department. आज की इस लेक्चर में हम देखेंगे sexual reproduction and bacterial disease के बारे में। प्रीवियस वीडियोस में हमने वेजिटेटिव एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को देखा था और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फर्स्ट प्रोसेस कॉन्जुगेशन के बारे में डिस्कस किए थे। आज हम इस लेक्चर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाकी दो प्रोसेस ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन को देखेंगे और बैक्टीरिया से होने वाले डिसीज़ के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखते हैं इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होती है? तो ये ऐसी रिप्रोडक्शन होती है जिसमें बैक्टीरिया का जो जेनेटिक मटेरियल है उसमें चेंजेस आती हैं। ठीक है, तो बैक्टीरिया के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन थ्री प्रोसेस के थ्रू होता है। इसमें से फर्स्ट है कॉन्जुगेशन, सेकंड है ट्रांसफॉर्मेशन और थर्ड है ट्रांसडक्शन। तो पिछली वीडियो में हमने कॉन्जुगेशन के बारे में पढ़ा था। ठीक है, कॉन्जुगेशन क्या होता है? तो इसमें दो बैक्टीरिया के बीच में कॉन्जुगेशन होता है। इसमें से एक बैक्टीरिया सेल को डोनर सेल, ठीक है, डोनर सेल या फिर एफ पॉजिटिव सेल कहा जाता है और दूसरे को रिसिपिएंट सेल या फिर एफ निगेटिव सेल कहा जाता है। ठीक है, डोनर सेल में छोटे-छोटे पिलाई प्रेजेंट होती हैं और जो रिसिपिएंट सेल होता है मतलब कि जो एफ निगेटिव सेल है उसमें पिलाई एब्सेंट होता है और ये पिलाई जो है वो एक सेल को दूसरे सेल दूसरे सेल से अटैच होने में हेल्प करता है। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, दोनों बैक्टीरिया सेल जो है वो पास आकर इस पिलाई के थ्रू एक कॉन्जुगे कॉन्जुगेटेड ट्यूब के द्वारा जुड़ जाती है। ठीक है, मतलब इसको कहा जाता है मैटिंग ब्रिज। और इस ट्यूब के द्वारा डीएनए जो है वो एफ नेगेटिव सेल में एंटर कर जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो जेनेटिक मटेरियल है वो दूसरे सेल मतलब कि जो रिसिपिएंट सेल है उसमें एंटर हो जाता है। और जो न्यू सेल बनता है उसमें एफ पॉजिटिव जीन आ, जीन आता है। ठीक है, मतलब कि इसमें जो नीचे वाला है एफ नेगेटिव सेल है उसमें फर्टिलिटी जीन अब्सेंट होता है, मतलब कि ये अपना प्लाज्मिड या फिर अपना जेनेटिक मटेरियल जो है वो दूसरे में ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। लेकिन जो न्यू सेल बनता है वो एफ पॉजिटिव सेल होता है, मतलब ये अपना प्लाज्मिड जो है वो ट्रांसफ़र कर सकता है दूसरे बैक्टीरिया सेल में। तो इस तरीके से जेनेटिक चेंजेस आती है बैक्टीरिया सेल के अंदर। ठीक है, उसके बाद सेकेंड प्रोसेस है ट्रांसफॉर्मेशन। तो इस प्रोसेस के ज़रिए बैक्टीरिया में कैसे जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस आता है वो देखते हैं। तो ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, जो बैक्टीरिया सेल है वो फॉरेन डीएनए को इंटैक्ट करता है। ठीक है, मतलब कि बाहर से बाहर से डीएनए को अपने सेल में लेता है, सराउंडिंग से डीएनए बैक्टीरिया के इनसाइड आता है और उस बैक्टीरिया में कुछ फिनोटिपिकली और जीनोटिपिकली चेंजेस आता है। जीनोटिपिक का मतलब ये है कि बैक्टीरिया के जीन में जब बाहर से डीएनए शामिल होगा तो बैक्टीरिया का जीनोटाइप मतलब कि जेनेटिक मटेरियल चेंजेस होगा, ठीक है। और उस जेनेटिक मटेरियल में जो बाहर से डीएनए एंटर हुआ है उसमें उसको, उस जीन को कोड, कोड करेगा, ठीक है। तो उसकी फिनोटाइप में मतलब कि फिजिकल अपीयरेंस में चेंजेस होगा। तो यहाँ पे हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं, ठीक है। तो सपे, सपोज यहाँ पे सराउंडिंग में कुछ डीएनए है, ठीक है, और ये डीएनए बैक्टीरिया के ही होंगे, ठीक है। तो बाहर से ये जो डीएनए है वे अपटेक होगा, अपटेक हो रहा है बैक्टीरिया सेल के अंदर। इस सेल के बाहर से डीएनए एंटर हो चुका है, ये क्रोमोसोम का हिस्सा बन चुका है, ठीक है, बैक्टीरिया सेल की। अब क्रोमोसोम का जब ये हिस्सा बन चुका है तो जीनोटाइप भी चेंज होगा, चेंज हो चुकी है, ठीक है, बैक्टीरिया सेल की, और फिनोटाइप भी चेंज हो जाएगी, मतलब इसके ऊपर कैप्सूल की बिल्डिंग शुरू हो जाएगी अगर कैप्सूल बिल्डिंग डीएनए है तो। तो इस तरह से ट्रांसफॉर्मेशन में बैक्टीरिया सेल का जो जीन है उसमें चेंजेस आ रही होती हैं या फिर जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस आ रही होती हैं, ठीक है। कुछ टाइम क्या होता है, जो ट्रांसफॉर्मेशन में डीएनए जो है वो डीएनए जो प्लाज्मिड है वो भी एंटर होता है, ठीक है, जो कि एक्स्ट्रा सेल्यूलर क्रोमोसोम होता है। तो इस प्रकार से इस ट्रांसफॉर्मेशन में डीएनए मतलब कि जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस आती है, ठीक है। उसके बाद थर्ड प्रोसेस है ट्रांसडक्शन। तो ट्रांसडक्शन में क्या होता है कि बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस आ रही होती हैं, ठीक है। मतलब कि बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरिया आप बैक्टीरियोफेज आप जानते हैं एक वायरस होता है जो बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करता है, ठीक है। तो बैक्टीरियोफेज की वजह से जेन, जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस आती है बैक्टीरिया की, ठीक है। तो ये कैसे आती है, तो सपोज ये एक ये एक बैक्टीरियल सेल है, ठीक है। इसमें क्या हुआ है, बैक्टीरियोफेज ने इसके ऊपर आकर अटैक किया है। बैक्टीरियोफेज मतलब कि वायरस, ठीक है, वायरस ने इसके ऊपर आकर अटैक किया। अब बैक्टीरियोफेज ने डीएनए एंटर किया, ठीक है। इसमें बैक्टीरियोफेज क्या करता है, ये अपना डीएनए बैक्टीरिया सेल के अंदर एंटर करता है और उसका जो कैप्सिड है मतलब कि जो प्रोटीन वाला पार्ट है वो बाहर ही रहता है, ठीक है।
एंटर करने के बाद बैक्टीरिया का जो सेल है उसके ऊपर बैक्टीरियोफेज ने कंट्रोल कर लिया। बैक्टीरिया का जो डीएनए है वो डिग्रेड कर दिया बैक्टीरियोफेज ने। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, जो बैक्टीरियोफेज है वो रेप्लिकेट होना शुरू हो जाते हैं। नई बैक्टीरियोफेज यानी कि नई वायरसेस जो है वो बनना शुरू हो जाती हैं। सम टाइम क्या होता है, कुछ वायरसेस के अंदर ये जो बैक्टीरिया का डीएनए का डीएनए भी शामिल हो जाता है, ठीक है। अब ये वायरसेस दूसरे बैक्टीरिया सेल के ऊपर अटैक करेगा तो उसमें प्रीवियस बैक्टीरिया सेल का डीएनए भी शामिल है, ठीक है। सपोज उस वायरस ने, इस वायरस ने किसी दूसरे बैक्टीरिया सेल के ऊपर अटैक किया और अपना डीएनए एंटर किया, तो ये दूसरा बैक्टीरिया सेल है। तो एंटर करने के बाद सपोज लाइसोजेनिक साइकिल स्टार्ट हो चुका है। लाइसोजेनिक साइकिल में क्या होता है, वायरस का जो डीएनए है वे बैक्टीरियल डीएनए के साथ साथ सा, बीच में शामिल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बैक्टीरिया के डीएनए में जो डीएनए शामिल हो चुकी है, अब इस बैक्टीरियल के डीएनए में चेंजेस आ चुकी है क्योंकि यहाँ यहाँ पे बैक्टीरिया का डीएनए शामिल हो चुका है जो बैक्टीरियोफेज के जरिए बैक्टीरिया में एंटर हुआ है। अगर इसमें जीन को कोड करने, कोड भी कर कर सकता है तो ये कोड भी करेगा, ठीक है। तो और इसमें जेनेटिक चेंजेस आ रही है इस बैक्टीरिया सेल में और इस प्रकार से ट्रांसडक्शन की प्रोसेस होती है। इसके बाद हम देखेंगे bacterial disease के बारे में, ठीक है। तो बैक्टीरिया के थ्रू बहुत सारे डिसीज़ होती हैं, उसमें से फर्स्ट है ट्यूबरकुलोसिस, सेकेंड है कॉलरा, थर्ड है डिफ्थीरिया, फोर्थ है न्यूमोनिया, फिफ्थ है लेप्रोसी और सिक्स है टाइफाइड। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे ट्यूबरकुलोसिस या फिर इसी को टीबी भी कहा जाता है। तो इसे कोच डिसीज़ भी कहते हैं। ये रॉबर्ट कोच के नाम पे रखा गया है, ठीक है। फर्स्ट टाइम रॉबर्ट कोच ने इसे पता लगाया था। ये डिसीज़ जो है वो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया के थ्रू होता है। ये bacteria lungs lungs, intestine, bone और स्किन को अफेक्ट करता है। इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन है कॉन्टामिनेटेड फूड, ठीक है। कॉन्टेमिनेटेड फूड को इनहेल करने से ये ह्यूमन के बॉडी में एंटर करता है। इसका सिम्टम्स है फीवर आता है और कफ होता है, ठीक है। चेस्ट में पेन होता है, वेट लॉस होने लगता है, ठीक है। सेकेंड है कॉलरा।
या इसी को हैजा भी कहते हैं, ठीक है। तो बाढ़ आए क्षेत्रों में कॉलरस बहुत ज़्यादा फैलता है। ये कॉन्टेमिनेटेड फूड और वाटर से फैलता है। मतलब अगर फीकल मटेरियल में अगर ये बैक्टीरिया है और ये पीने के पानी या फिर वाटर फूड में जा रहा है और अगर कोई इसे पीता है या फिर फूड को लेता है तो ये डिसीज़ होती है, ठीक है। ये डिसीज़ जो है वो विब्रियो कॉलरी बैक्टीरिया के थ्रू होता है। अब इसका सिम्टम्स क्या क्या है? तो इसमें डायरिया होता है और वॉमिटिंग होती है, ठीक है, जिससे डिहाइड्रेशन होता है और डिहाइड्रेशन के कारण पेशेंट की जान भी चली जाती है। उसमें ट्रीटमेंट क्या है इसका? तो इसमें O R S O R S therapy दी जाती है, ठीक है, ताकि बॉडी में पानी की कमी को दूर किया जा सके। इसके साथ ही पानी को बॉईल करके भी पीना चाहिए। उसके बाद है डिप्थीरिया। तो डिप्थीरिया जो है वो ये डिसीज़ जो है वो तीन से पाँच साल के बच्चों में ज़्यादा होता है। ये डिसीज़ कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरी के थ्रू होता है। इसका सिम्टम्स है, इस डिसीज़ के बैक्टीरिया जो है वो गले में एक वाइट मटमैले कलर की मेम्ब्रेन बना देती है। ये म्यूकस मेम्ब्रेन इतनी बढ़ जाती है कि रेस्पिरेटरी पैसेज जो है वो बंद हो जाता है, ठीक है। इस कारण लंग्स में एयर नहीं पहुँच पाती, जिससे ब्रीदिंग में डिफ़िकल्टीज होती हैं। इसके साथ ही वॉमिटिंग होती है, हेडेक होता है, फीवर आता है और कफ आता है, ठीक है। ट्रीटमेंट के लिए पेशेंट को फर्स्ट बारह से चौदह घंटे के अंदर ही डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन लगवाया लगवाया जाना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन सबसे अधिक इफ़ेक्टिव होता है। इस वैक्सीन को डीपीटी के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद है न्यूमोनिया। ये डिसीज़ स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी बैक्टीरिया के थ्रू होता है। ये डिसीज़ लंग से संबंधित होता है। बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण लंग्स टिश्यू जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, ठीक है। मतलब कि अगर कोई छींकता है या फिर खांसता है तो उसका स्नीज ड्रॉपलेट मुंह या फिर नाक से निकल के हवा में ट्रांसमिट हो जाएगा, ठीक है। अब जो भी इस ड्रॉपलेट को इनहेल करेगा वो उसके बॉडी में चला जाएगा, ठीक है। अब इसका सिम्टम्स क्या क्या है?
तो सर्दी लगेगी, फीवर आता है, इसके साथ ही रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन आ जाता है, मतलब एल्वियोलाई में फ्लूइड भर जाता है, जिससे ब्लड ब्लड को ऑक्सीजन नहीं मिल पाता। अगर ऑक्सीजन ब्लड में नहीं जाएगा तो वो ऑर्गन मतलब कि सेल तक भी नहीं तक भी पहुँच नहीं पाएगा, ठीक है। इससे ब्रीदिंग में डिफ़िकल्टीज आती हैं और चेस्ट पेन होता है। इसके ट्रीटमेंट के लिए एंटीबायोटिक का यूज़ करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है लेप्रोसी, या फिर इसी को कुष्ठ रोग भी कहा जाता है। ये डिसीज़ माइकोबैक्टीरियम लेप्री बैक्टीरिया के थ्रू होता है। ये एक कॉन्टैक्ट डिसीज़ है। ये डिसीज़ स्किन, बॉडी के टिश्यू और नर्वस सिस्टम में होने वाला एक डिसीज़ है। इसका सिम्टम्स है बैक्टीरिया इन्फेक्शन के बाद सबसे पहले स्किन का कलर चेंज हो जाता है, स्किन पर चकत्ते पड़ना स्टार्ट हो जाता है। इसके साथ ही इम्यून सिस्टम जो है वो वीक हो जाता है, ठीक है। इसके ट्रीटमेंट के लिए इसे लंबे समय तक ट्रीटमेंट दी जाती है, साथ ही सल्फोन ड्रग और डेप्सोन भी दी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट डिसीज़ है टाइफाइड। टाइफाइड जो है वो salmonella typhi salmonella salmonella typhi bacteria के थ्रू होता है। इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन है फीको ओरल रूट, मतलब कि ये कैसे फैलता है। तो अगर कोई बैक्टीरिया है जो कोई भी फीकल मटेरियल में है और वो अगर पीने के पानी या फिर खाने की कोई चीज़ में आ जाए और वहाँ से अगर कोई ह्यूमन उसे इन, इनहेल करता है तो टाइफाइड फैलता है, ठीक है। इसका सिम्टम्स क्या क्या है? तो अब अगर गंदा पानी पी लिया या फिर कोई इन्फेक्टेड फूड खा लिया तो ये बैक्टीरिया स्मॉल इंटेस्टाइन में जाती है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा तो सिम्टम्स क्या होगा? तो पेन होगा, क्रैम्प्स होगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, सस्टेन फीवर आता है, मतलब कि लगातार बुखार आती है, साथ ही इंटेस्टाइनल परफोरेशन होता है, मतलब ये बैक्टीरिया इंटेस्टाइन को छेद कर देता है, ठीक है। इसके ट्रीटमेंट के लिए एंटीबायोटिक औषधि जैसे कि क्लोरोमाइसिटीन डिसीज़ के ट्रीटमेंट के लिए इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है।